आज बात करते हैं कीगल एक्सरसाइज के बारे में। कीगल एक्सरसाइज क्या होता है, कैसे करते हैं, Kegel exercise for women and man, तो यानी इसके बेनिफिट क्या होते हैं लड़के और लड़कियों के लिए और प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए, प्रेगनेंसी में हम इसको कैसे परफॉर्म कर सकते हैं, और सभी के लिए वीडियो हेल्प करेगा जिन लोगों को कीगल एक्सरसाइज यानी कि ऐसी कोई प्रॉब्लम है जो पेशाब अनकंटिन्यूसली है, या फिर उन लोगों को पता नहीं लगता है सेंसेशन का, या फिर मसल्स वहाँ के वीक हैं, तो उन लोगों के लिए पूरा मैं स्ट्रक्चर से जो समझाने की कोशिश करूँगा, जिससे कि आपके आसानी से कम शब्दों में सरल भाषा में समझ में आ सके। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, जिससे कि आपके वीडियो पूरा हेल्प करे। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है मैं ऐसे ही क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बनाते रहता हूं। सबसे पहले हम इसके बारे में बात करेंगे प्रॉब्लम होती क्यों है, उसके बाद थोड़ा डेमो और बता दूं प्रॉब्लम होती क्यों है, कैसे इससे बचा जा सकता है, कैसे हम एक्सरसाइज को परफॉर्म करेंगे और कैसे कैसे हम जो है इनमें जो है प्रॉब्लम हमको होती है और कौन कौन सी जो है मतलब मांसपेशियों के बारे में बात करेंगे थोड़ी। तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल में भी नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको जो है आउटलाइन आपको पूरी देने की कोशिश करूंगा। तो I hope आपके खूब समझ में आएगा और आप इस वीडियो को मन लगा के एंड तक देखेंगे। तो बिल्कुल भी बोरिंग वीडियो नहीं होने वाला है और मेरे चेहरे पर बिल्कुल भी एक्सप्रेशन पे ध्यान मत देना जो मैं वीडियो में करके दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले चलते हैं यहाँ पर कीगल एक्सरसाइज के बारे में। तो कीगल एक्सरसाइज जो पहले मैं मसल्स के बारे में बता देता हूँ, पीवो कॉक्सीजियस मसल्स और इलियो कॉक्सीजियस मसल्स, पीवो रेक्टालिस मसल्स, ठीक है। तो पीवो रेक्टालिस मसल्स मानी प्यूबिस से और जो रेक्टस रेक्टस मसल्स जो हमारे रेक्टम से आके मिलती है, तो पीवो रेक्टालिस मसल्स, और जो हमारे एक होती है इलियो कॉक्सीजियस मसल्स, ठीक है, इलियक और कॉक्सीजियस कॉक्सिक्स मसल्स के बीच जाके हमारे इसको अटैचमेंट को जोड़ती है, तो ये हमारे इलियो कॉक्सीजियस मसल्स होती है। और यहाँ पर जो है इसके अलावा जो है आ, हमारे जो है पीवो पीवो कॉक्सीजियस मसल्स होती है जो कि पीबिक बोन से हमारे आके मिलती है, तो हमारी जो पेल्विक मसल्स होती है यहाँ पर ये पूरी मसल्स को जो है मतलब बना रखती है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, ज़्यादा डिटेल ना देने की कोशिश करूँगा जिससे कि आपके समझ में आए और कम शब्दों में अच्छा समझ में आए। जो हमारे कीगल एक्सरसाइज होती है उनको परफॉर्म तभी कर सकते हैं, पहले हम आपको इसको समझते हैं, फिर हम इसको करते हैं, कैसे हम इसको कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये जो हमारा आगे का हिस्सा है, हम आ, मेल और फीमेल दोनों में ऐसा होता है अंदर से, ठीक है। इसके बाद इसके पीछे का हिस्सा है, ये पीछे से हम बटक कह सकते हैं इसे, ये पीछे टेलबोन पूंछ की हड्डी कह सकते हैं। सामने से हम जो भी कुछ करते हैं यूरिन वगैरह, वो कुछ इस साइड हमारे वो चीज़ रहती है, ठीक है। मेल है फीमेल है, बजाइना और जो है आ, लड़कों में कह सकते हैं पेनिस, तो वो इस साइड रहता है। और इसमें क्या रहता है कि हमारी मसल जब वीक हो जाती हैं तो हमारी पेशाब अनकंटिन्यूसली आती है। तो पेशाब जब अनकंटिन्यूसली अनकंटिन्यूसली आती है तो उसमें क्या रहता है, एक तो मांसपेशियां कमज़ोर पड़ जाती हैं। थोड़ा सा मैं इसको हटा के थोड़ा साइड से मैं आपको समझा देता हूँ।
जैसे कि हमारी कोई एक हिसाब से थैला होता है, ठीक है, पेशाब की एक थैली है, ब्लैडर है। तो ब्लैडर जब तक उसमें पेशाब होगी तब तक उसकी मांसपेशियां जितनी स्ट्रांग होंगी उतनी देर तक उसको कैपेसिटी से रोके रहेंगी। लेकिन अगर हमारी वो मांसपेशियां वीक हो जाएंगी तो पेशाब लीक होने लगेगी। तो सबसे बड़ा खेल यहाँ पर मांसपेशियों का रहता है। तो मांसपेशियों को कैसे स्ट्रेंथ कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में भी करके दिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, फिर मैं करके दिखाऊंगा, क्योंकि आप लोग मेरे चेहरे के एक्सप्रेशन पे बिल्कुल भी मत जाना, क्योंकि मैं आपको टॉपिक ऐसा है तो आपको समझाना पड़ रहा है। बहुत सारे लोग ये समस्या बता नहीं पाते हैं खुल के या फिर शर्माते हैं, तो उन लोगों के लिए एक्सरसाइज है जो लोग खुद घर बैठे इसको परफॉर्म बेड पे ही कर सकते हैं, घर में कर सकते हैं, ठीक है। तो आप अकेले में जब भी हो तो आप इसको परफॉर्म आवश्यक करें, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले ये जो मांसपेशियां होती हैं यहाँ की, वो जो है वीक हो जाती हैं। सबसे पहले इनर की, अंदर की, इंटरनली, तो उनको स्ट्रेंथ कैसे करेंगे, और जो हमारे पेल्विक फ्लोर की मसल जो होती हैं सामने की, आ, तो उनको कैसे स्ट्रेंथ करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको अब एक एक्सरसाइज की तरफ डेमोस्ट्रेट करता हूं। जैसे कि हमारे यहाँ की एनस की कह सकते हैं, जैसे पॉटी वाले द्वार की रेक्टस रेक्टस मसल्स, और यहाँ पर जो है पेशाब के ब्लैडर के लिए। तो यहाँ पर ऐसे मान लीजिए आप एक हिसाब से एग्जांपल मैं आपको दूं तो सबसे पहले आप मेरे चेहरे पे देखिएगा, पर मेरे एक्सप्रेशन पे बिल्कुल ध्यान मत दीजिएगा, क्योंकि वीडियो कुछ ऐसा टॉपिक है जो कि शायद आप लोगों को बताना ज़रूरी है, लेकिन आ, समझाना भी ज़रूरी है, और लेकिन आप लोग चेहरे पर बिल्कुल भी ध्यान मत देना। देखिए मैं इस उंगली को अपने मुँह में लेता हूँ, ठीक है। मान लीजिए मैं इस उंगली को मुंह में लेता हूं और मुंह में लेने के बाद मैं इसको अंदर की साइड जो है इसको अंदर की साइड खींचूंगा। तो अंदर की साइड मैं लिप्स की मांसपेशियों से खींचूंगा, यानी कि इससे खींचूंगा। तो कैसे खींचूंगा पहले आप इसको एक बार उदाहरण में देख लो, फिर मैं समझा दूंगा, क्योंकि मैं बोल नहीं पाऊंगा जब मैं उंगली मुंह में लूंगा। तो देखिए देखिए ऐसे भी कर सकते हो। आपने देखा ये जो मेरी फिंगर थी, ये फिंगर मेरे मुंह के अंदर जाके मांसपेशियां इसको मतलब अंदर की साइड जो कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं, तो मांसपेशियों पे काफ़ी प्रभाव पड़ रहा है। यानी कि अंदर की जो मांसपेशियां हैं, तो रेक्टस की अगर प्रॉब्लम होती तो रेक्टस के द्वारा आप आप इसको जो है अंदर की साइड जो है खींच सकते हो, जितनी आपकी कैपेसिटी है। इसके अलावा आप दूसरी टिप्स जो आपके लिए बहुत हेल्प करेगी पेशाब वाले काम में, जिन लोगों की पेशाब अनकंटिन्यूसली आती है तो उन लोगों के लिए क्या करना है, जब पेशाब आ रही हो तो पेशाब के समय उस समय आपको जब पेशाब आने वाली हो तो जब आप पेशाब कर रहे हो तो उसको थोड़ी देर होल्ड करना है, नहीं रोकना है, करना नहीं है। उसी कुछ पल के लिए जितनी देर आप रोक सकेंगे वो आपके लिए एक्सरसाइज का एक उदाहरण बन जाएगी। तो उदाहरण आपके लिए ऐसी बनेगी कि मांसपेशियां जो हैं वो वीक हो गई हैं, तो अंदर की वीकनेस कम करने के लिए आपके लिए ऐसा तो है नहीं कोई जड़ी बूटी एकदम खाएंगे और आपको आराम मिल जाएगा। तो आपको एक्सरसाइज बहुत अच्छे रिजल्ट देगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि आज से आप करना स्टार्ट करें और कल को जाके आपको रिजल्ट देखने को मिल जाए। तो भाई आपको कुछ दिन ये प्रयास करना पड़ेगा, जिसके बाद आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। तो आप एक्सरसाइज जब कर रहे हो तो कम से कम दो महीने तक आप करें तो आपको रिजल्ट देखने के लिए मिलने लगेंगे। इसके बाद मैं आपको बता दूं, जो लोग प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, जैसे प्रेगनेंसी के दौरान जो एक्सरसाइज करना चाहती हैं, उनके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, या कि आप आई बटन पे देखिएगा, वो आपकी पूरी हेल्प करेगा कीगल एक्सरसाइज में कैसे परफॉर्म करते हैं। देखिए कीगल एक्सरसाइज और पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइज ये डिफरेंट नहीं है, बस नाम का थोड़ा फ़र्क है। जो कीगल वर्ड है वो एक अलग है, लेकिन जो पेल्विक फ्लोर मसल्स है वो एक मेडिकल टर्म है, ठीक है। तो दोनों को मिला के जो अगर चाहे तो कीगल और पेल्विक दोनों एक ही रहता है, लेकिन पेल्विक यानी जो पेल्विक एरिया होता है वो जेनाइटल एरिया होता है, जननांग का एरिया होता है, पेट की नाभि से लेके यहाँ तक और पीछे बटक तक जो हमारे एरिया कहता है, जांघों तक, वो हमारा पेल्विक फ्लोर एरिया होता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, जिन लोगों को सेंसेशन ही नहीं होता कि हमारी कब पेशाब आ रही है, कब लीक हो रही है, तो वो लोग इन एक्सरसाइज को परफॉर्म कीजिए। जैसे मैंने बताया है, आप जितनी देर तक आप अपने हिसाब से कैपेसिटी के अनुसार रोक सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट कहता हूँ सॉल्व होने लगेगी। लेकिन जब तक आप करेंगे नहीं, खाली वीडियो देख के आप एंटरटेन कर लेंगे या फिर वीडियो देख के आप अपना टाइम पास कर लेंगे और सोचेंगे मैंने अच्छे से बताया तो है, लेकिन परफॉर्म नहीं करेंगे, तब तक आपको कुछ भी रिजल्ट नहीं मिलेगा। खाली वीडियो देखने से ही काम नहीं चलता। वीडियो तो यूट्यूब पे लाखों मिल जाएंगे, लेकिन आप जब तक करेंगे नहीं तब तक रिजल्ट भी सामने नहीं आएंगे। तो आप इनको परफॉर्म करने के लिए जो मैंने बताया आपको एक बहुत सिंपल तरीका जो जो कि ऐसे वाला, एक ये वाला और दूसरा वाला जो कि मैंने यानी अब जब अंदर से पेशाब आ रही हो तो उसको रोकने वाला, और तीसरा मैंने इसके अलावा एक वीडियो और बनाई थी जो कि बहुत ज़्यादा आपने अच्छा प्यार दिया, तभी मैंने आपके लिए वीडियो नेक्स्ट बनाया है, क्योंकि आप लोगों ने सब्सक्राइब किया, सपोर्ट किया चैनल को, तो मैंने ये वीडियो आपके लिए बनाया। तो आप इस वीडियो को अच्छा प्यार देके चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर आवश्यक करना, तमाम दोस्तों के साथ शेयर करना, जिससे उनकी प्रॉब्लम पेशाब अनकंटिन्यूअसली या फिर उनकी जो है पेल्विक फ्लोर की मसल्स स्ट्रेंथ हो सके। इसके अलावा बहुत सारी और एक्सरसाइज होती हैं जो कि आप जो है जिम में या फिर कहीं घर पे भी कर सकते हो, तो उनको देखने के लिए आई बटन पे क्लिक कीजिए एंड स्क्रीन कार्ड पे मुझसे जुड़ने के लिए इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। मिलता हूं किसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।